डियर स्टूडेंट, हम लोग यहाँ पे link list representation of a binary tree के बारे में पढ़ेंगे कि लिंक लिस्ट से किस तरीके से binary tree को किस तरह, किस तरीके से हम लोग लिंक लिस्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, लिंक लिस्ट के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लोग पहले से एक binary tree क्रिएट किए हुए हैं जो कि इसमें तीन नोड हैं, A is a root node and B is a left child and C is a right child, है ना। तो इस नोड को कंस्ट्रक्ट करेंगे लिंक लिस्ट के थ्रू तो किस तरीके से उसका कंस्ट्रक्शंस होगा। देखिए यहाँ पर अगर नोड ए है, नोड ए को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। सपोज यहाँ पे एक नोड क्रिएट कर रहे हैं, है ना। हर एक नोड का थ्री फील्ड्स होंगे, है ना। लिंक लिस्ट के थ्रू अगर रिप्रेजेंट करेंगे तो हर एक नोड का तीन फील्ड होंगे, है ना। कौन कौन सा? पहला डेटा फील्ड होगा जो कि डेटा वहाँ स्टोर होगा, left child and right child. तो उसी का कंस्ट्रक्ट स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं नोड ए के बारे में। कैसा स्ट्रक्चर होगा? थ्री फील्ड्स होंगे, है ना। किसी भी एक नोड का थ्री फील्ड्स होंगे। First one is data field, ये एक डेटा फील्ड है, इसके अंदर डेटा स्टोर होगा। डेटा सपोज डेट ए है तो डेटा ए यहाँ पर स्टोर है। एंड लेफ्ट चाइल्ड, इसको क्या बोलेंगे? लेफ्ट चाइल्ड, ये हो गया, यही लेफ्ट चाइल्ड है, एंड ये हो गया राइट चाइल्ड, है ना। ये left child and right child are the pointers. इसको हम लिंक फील्ड भी बोलेंगे, इसको लिंक फील्ड, ये भी क्या हो गया, लिंक फील्ड हो गया। राइट चाइल्ड भी एक लिंक फील्ड है, है ना। तो ये किससे लिंक होता है, ये इसमें क्या होता है, इसमें एड्रेस होता है, लेफ्ट चाइल्ड नोड का एड्रेस इसमें असाइन होता है, है ना। और इसमें राइट चाइल्ड, जो राइट चाइल्ड से राइट, यानी लेफ्ट चाइल्ड कौन सा है, नोड बी है, एंड राइट चाइल्ड कौन है, नोड सी है। तो इसमें यहाँ पे जो नोड ए है, यहाँ पर डेटा फील्ड जो है ए ले रहे हैं, इसमें इससे दो फील्ड मेरा दो पॉइंटर कनेक्टेड है, दो पॉइंटर है, और इस दोनों पॉइंटर का एड्रेस होगा, स्टोर होगा। और कौन कौन सा एड्रेस होगा, तो ये लेफ्ट साइड वाला जो है उसे लेफ्ट साइड का एड्रेस यहाँ स्टोर होगा, और राइट साइड में जो है वो नोड सी, तो उसका यहाँ पर एड्रेस स्टोर होगा, है ना। तो इसका हम लोग लिंक लिस्ट रिप्रेजेंटेशन से डायग्राम अगर बनाते हैं तो सपोज that ये नोड ए हो गया, ये चाइल्ड नोड यहाँ पर हो गया, चाइल्ड नोड ये हो गया, ये बी और ये सी, है ना। इसमें भी इसका भी एक पॉइंटर यहाँ भी होगा, इसका लिंक फील्ड होगा ये, इसका लिंक फील्ड ये है, है ना। अब ये जो सपोज that there इसका नोड बी का एड्रेस मान लो कि वन थाउजेंड है, है ना, इसका है वन थाउजेंड वन, तो ये इसका एड्रेस कहाँ पर स्टोर होगा, इस लिंक फील्ड में वन थाउजेंड वन में स्टोर होगा। और ये किसको असाइन करेगा, नोड बी को, है ना। और इसका क्या है, नोड सी का एड्रेस है सपोज that one thousand one माने हैं, तो इसका एड्रेस से ये राइट चाइल्ड क्या होगा, राइट नोड से कनेक्टेड होगा, है ना। और ये क्या होता है, ये तो <clears throat> अभी इसके आगे कोई स्ट्रक्चर नहीं बना हुआ है, इस, इसके अकॉर्डिंग हम लोग ये, हम लोग, अ, लिंक लिस्ट तैयार किए हैं, यानी इसका लिंक लिस्ट इसके थ्रू बनाए हुए हैं फिगर डायग्राम। तो ये जो नोड है ये नल होता है, इसमें कोई वैल्यू असाइन नहीं है। नल फील्ड को हम लोग इस तरह से के भी हम बना देंगे, ये भी नल फील्ड है। तो हम लोग यहाँ पर क्या देखें कि किस तरीके से लिंक लिस्ट को रिप्रेजेंट किया जाता है। उसमें generally the node consist of three field called data, left child and right child, and left and right child hold the address of the left node and the right node, है ना। तो <clears throat> यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन किस तरह से किया जा रहा है लिंक लिस्ट को, ये देखें हम लोग, है ना। अब यहाँ पर एक और देखें कि लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन किस तरह से हम लोग नोड को करेंगे। तो लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन करने के लिए the logical representation, देखो लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से हम लोग करेंगे। Logical representation of the node in C plus plus. मेरा नोड कोई भी मान लो कि इसमें नोड एक रूट नोड है, है ना, ये suppose that root node A है, है ना। इस रूट नोड ए में ये कैरेक्टर टाइप भी डेटा इसके अंदर स्टोर हो सकता है, यहाँ पर इंटीजर टाइप डेटा स्टोर हो सकता है, फ्लोट टाइप डेटा स्टोर हो सकता है, किसी तरीके का डेटा हम इस, इसमें स्टोर कर सकते हैं। उसको लिंक लिस्ट में अगर हम रिप्रेजेंट करते हैं तो इस तरीके से हम उसको लिखते हैं, थ्री फील्ड में बना के लिखेंगे। फर्स्ट फील्ड लेफ्ट चाइल्ड का एड्रेस इसमें स्टोर होगा, यानी ये लिंक फील्ड है, इसमें डेटा स्टोर होगा। Suppose data is a character type A, character type data है, ए इसके अंदर स्टोर है। ये राइट चाइल्ड का लिंक है, इसमें राइट चाइल्ड का डेटा का एड्रेस होगा, है ना। तो अब इसी फील्ड का हम लोग एक स्ट्रक्चर लिखते हैं, स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं, है ना। तो स्ट्रक्चर किस तरीके से इसका लिखा जाएगा, लॉजिकल स्ट्रक्चर, जो कि हम लोग प्रोग्राम जब बनाएंगे इसका लिंक लिस्ट का, तो उस टाइम, उस टाइम पर लिखते हैं हम लोग, है ना। तो <clears throat> देखो कैसे लिखते हैं, स्ट्रक्ट नोड, है ना। ये एक नोड है, उसका स्ट्रक्चर हम लोग बना रहे हैं। इसके अंदर क्या क्या है, एक डेटा फील्ड है, है ना। और ये क्या है, लेफ्ट चाइल्ड का एक पॉइंटर है, लेफ्ट चाइल्ड का पॉइंटर है। ये क्या है, राइट चाइल्ड पॉइंटर है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, करेक्टर टाइप डेटा, कोई भी डेटा हो सकता है। फिर उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, नोड। नोड क्या है, ये क्या है, पॉइंटर है। It can hold the address of the left child. तो यहाँ पर लेफ्ट चाइल्ड बना लिए हैं पॉइंटर, और दूसरा क्या बना रहे हैं, राइट चाइल्ड। ये सब क्या है, ये तीनों एक तरह से वेरिएबल है जो कि एक नोड को क्रिएट करने के लिए हमको बनाए हुए हैं, हम लोग बनाए हुए हैं, है ना। और इसको हम लोग क्रिएट कर देते हैं। इस तरीके से हम लोग क्लास क्रिएट करते हैं तो उसी तरह से स्ट्रक्चर, ये एक प्रोटोटाइप मॉडल बना लिए नोड का, है ना। प्रोटोटाइप मॉडल ये ऑटोमेटिकली कॉल करते रहेगा। जब भी नोड हम लोग क्रिएट करेंगे तो इस नोड को क्रिएट करेगा तो उस सारे सारे नोड में ये डेटा फील्ड होंगे, लेफ्ट चाइल्ड होंगे एंड राइट चाइल्ड होंगे, है ना। तो इस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं लिंक लिस्ट को, है ना। आगे हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से इसको प्रोग्राम में हम लोग इम्प्लीमेंट करते हैं, है ना। तो उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा आप लोग को। Thank you.